नमस्कार दोस्तों मैं इस चैनल का होस्ट और आप सभी का दोस्ट और एक बार मैं इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों जैसे की हमें पता है पिछले कुछ जनों से हम जॉब और नुखरी के बारे में वीडियोज बना रहे हैं और आप तक बेज रहे हैं ताकि उसका आपको फाइदा मिल सके आज जो हम वीडियो बनाएंगे वो वीडियो बनाएंगे आज हम Bank of Baroda Recruitment 2021 के बारे में जैसे की हमें पता है Bank of Baroda में काफी तगड़ा Recruitment होने जा रहा है और उसके बारे में आज ही वीडियो हम बना रहे हैं आप सभी पहरे दोस्तों से मेरे दर्ख्वास्त है अगर आप इस मेरे Official YouTube चैनल में नए हो तो मेरे सभी पहरे दोस्तों से सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा साथ ही में यहाँ पर जो भी बेल आइकॉन दिख रहा है उसको भी प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि आपको इस प्रकार की नए ने वीडियो की नोडिफिकेशन अपने आप मिलती रहेंगी और आज हम जो बात करेंगे वो बात होगी बैंक ऑप बरोडा के recruitment के बारे में जैसे हमें पता है bank of world में काफी तगड़ा recruitment होने जा रहा है और किसको आपे opportunity मिलेगी और किसको आपे opportunity नहीं मिलेगी उसके बारे में भी हम बात करेंगे जो commerce से belong करते हैं banking से belong करते हैं और जिरोंने MBA complete किया है उनके लिए काफी तगड़ा opportunity है उनको उस opportunity को grab करना है मेरे सभी पैरे दोस्तों से request है दरख्वास्त है कि आप ये वीडियो अंततक देखिएगा और इस वीडियो का benefit आप जरूर लिजिएगा और यहाँ पे bank of world में आप आप लाइक कीजिएगा मेरे सभी पैरे दोस्तों को request है आप ये वीडियो अंततक देखिएगा और उसके बाद जो पी यहाँ पे बोला गया है उसकी साबसे आप इसके लिए apply कीजिएगा तो मेरे पैरे दोस्तों बिना time गवाए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो किस इसके बारे में हाज बात करेंगे यहाँ पे जो भी आप नवक्री की जॉप की अपरस्तों चीज़े हैं इसके बारे में हाज हम बात करेंगे बैंक को बरड़ा में IT specialist officer, data scientist and data engineer इसके बारे में ये recruitment होने जा रहा है और यहाँ पे कुल मिला के 15 recruitment होगा 15 seats के लिए 15 post के लिए यहाँ पे recruitment होने जा रहा है तो मेरे पहरे सबी दोस्तों को request है आप ये वीडियो आंते तक दिखीए और यहाँ पर जो पी बोला गया है उसकी सबसे आफ information लेकि उसको apply किजिए तो देखते हैं कौन-कौन सी post है और application कब शुरू हो रहा है अप्लिकेशन शुरू हो रहा है 16 नहुंबर 2021 से अलड़ी हो चुका है 16 नहुंबर 2021 से application starts होए है वो हमें भरने है जो आखिर तारिक है वो 6 December 2021 है अप्लाइ करने कि जो आखिर तारिक है आखरी तारिक है वो है 6 December 2021 तक हमें apply करना है उसके बाद हम apply नहीं कर पाएंगे जो भी application process है offline नहीं है वो process online है online हमें website को विजिट करके application करना है तो हमें याद रखना है application की तारिक शुरू हो चुकी है 16 December 2021 को और यहां पर जो हम देख रहे हैं आखरी तारिक है 6 December 2021 और application करना है हमें online mode से और online तरीके से उसके बाद हम करेंगे क्या लगता है qualification क्या होगा education qualification उसके बारे में हम बात करेंगे education qualification के बारे में अगर हमें बात करेंगे तो data scientist इसकी लिए उस candidate के पास at least 60% marks होना ज़रूरी है उसका जो भी डिग्री हो बीटेक हो बीई हो एमटेक हो मीई हो उसको डिग्री होना ज़रूरी है मगर यहां पर percentage का भी यहां पर क्राइटरिया है और क्राइटरिया है 60% वहां पर होना ज़रूरी है और उसकी बारे में अगर हम बात करेंगे तो जो भी लोग जो भी candidate बीटेक एमटेक एमटेक एमी उनकी और डिग्री है वहीं यहां पर apply कर सकते हैं और यहां पर मैंने उसके education qualification के मारे में आपको बताया है तो देखते हैं कह कहां पर जाना है और क्या करना है कहां पर हमें official website पर जाके application करना है तो यह है उनको official website at bankofbaroda.ing अगर इस website को हम visit करेंगे तो हमें यहां पर apply करने के लिए मिल सकता हैं वहां से हम apply कर सकता हैं तो मेरे पैरे सबी दोस्तों को मेरी दरखवास्त है आप official site website पर जाके पूरी information ल यह applicable post है उसको आप apply कर पाओगे तो मेरे पैर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने आप से bank of baroda recruitment 2021 में बारे में बात की मुझे आशा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है वीडियो लाइक करना शेयर करना और comment करना ना भू आपको अपने आप मिलती रहेंगी तो आज की इतना ही आने वाले वीडियो में देखेंगे और एक नवकिरी के बारे में तब तक के लिए धन्यवाद